मैं काला जादू के बारे में कुछ भी नहीं जानता और ना ही जानना चाहता हूँ, क्योंकि मेरा विश्वास इन सब में इतना सा भी नहीं है। लेकिन जब मैंने ये फिल्म देखी तो मैं एकदम से भ्रम में आ गया कि काला जादू होता है कि नहीं होता है, और अगर होता है तो इतना खतरनाक होता है।
તમે ત્રણેયને બતાવીને એને.
और इन सब का श्रेय जाता है इन भाई साहब को। इनका नाम है krishnadev yagnik। इन्होंने ही इस फिल्म को लिखा है और डायरेक्ट भी किया है। तो आइए इस फिल्म का रिव्यू करते हैं। इस फिल्म का रिव्यू मैंने छह पॉइंट्स बना करके किया है कि फिल्म की कहानी क्या है, फिल्म में अलग क्या है, फिल्म के सवाल क्या है, फिल्म क्यों बनाई गई है, फिल्म में क्या अच्छा है क्या बुरा, और अंत में हम बात करेंगे कि इस फिल्म को देखें कि ना देखें। तो पूरा रिव्यू देखने के लिए आखिर तक हमारे साथ बने रहिए और अगर चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए ताकि इसी तरह की वीडियोस आपको मिलती रहे। आइए रिव्यू शुरू करते हैं। नमस्कार, the focal length में आपका स्वागत है। हम सीधे शुरुआत करते हैं अपने पहले पॉइंट कहानी से। काला जादू, टोना टोटका, जो कुछ भी आप मानते हो उसी पर आधारित इस फिल्म की कहानी बहुत साधारण सी है। कहानी एक ऐसे परिवार की है जिसमें चार लोग हैं, मम्मी, पापा, बेटा, बेटी, जिनका जीवन काफी खुशी से चल रहा है। एक दिन कार से वो अपने फार्म हाउस पर जा रहे होते हैं और रास्ते में रुककर ब्रेकफास्ट करते हैं। कोई कुछ खाता है, कोई कुछ। इतने में पिता चाय पीने के लिए टोकन लेने काउंटर पर जाता है। उसके पास दस रुपए के टूटे पैसे नहीं होते हैं, तो ये आदमी जो कि अजनबी है लगभग जबरदस्ती मदद करता है और इसी बहाने से परिवार में भी जबरदस्ती घुलने मिलने लगता है और लड़की आर्या को अपने वश में कर लेता है। अपने वश में कैसे कर लेता है, क्यों कर लेता है, वश में करने के बाद क्या होता है, परिवार की स्थितियों में क्या बदलाव आते हैं, ये सब कुछ जानने के लिए आपको पूरी फिल्म देखनी पड़ेगी। हम बढ़ते हैं अपने अगले पॉइंट पर। बात करें इस फिल्म में अलग क्या है, तो जैसा कि मैंने पहले ही बताया था कि ये फिल्म बहुत साधारण सी है। अगर फिल्म के अंदर घटने वाले समय की बात करें तो पूरी फिल्म दो दिन और एक रात की ही है बस। फिल्म के आखिर में एक सीन दिखाया गया है जो कि दस साल बाद करके दिखाया गया है, लेकिन वो सिर्फ एक ही सीन है, फिल्म का कंक्लूजन बताने के लिए दिखाया गया है। लेकिन पूरी फिल्म दो दिन और एक रात की ही है। लेकिन ये फिल्म जितनी साधारण है उतनी ही खतरनाक तरीके से बनाई गई है और प्रेजेंट की गई है। खतरनाक को नेगेटिव सेंस में मत लीजिएगा, अद्भुत फिल्म है ये। अमूमन जब ऐसे विषयों पर फिल्में बनाई जाती हैं तो उसमें कुछ का कुछ कर देते हैं, तरह तरह की शक्तियों का इस्तेमाल करते हैं, आदमी अपनी मुंडी घुमा देता है, हवा में उड़ने लगता है। इस फिल्म में ऐसा बिल्कुल भी कुछ नहीं किया गया। फिल्म बनाई तो गई है काला जादू को ही लेकर के, लेकिन इसमें सुपर वगैरह जैसा कुछ नहीं है कि वो हवा में उड़ते उड़ते पूरी दुनिया नाप देगा या अब उसके इतनी ताकत आ गई है कि वो सबको मार के खत्म कर देगा।
ऐसा इसमें कुछ भी नहीं है। बस केवल इतना है कि एक लड़की जो कि बहुत सीधी साधी सी थी, वो एक खतरनाक आदमी के वश में आ गई है। अब स्थितियां कैसे लगातार बदल रही हैं, कितनी खतरनाक होती जा रही हैं, सिचुएशंस कुछ के कुछ होते जा रहे हैं, लेकिन होता सब कुछ एकदम यथार्थ तरीके से है, रियल तरीके से है। उसमें कोई हवाबाजी या सुपर का इस्तेमाल नहीं कर दिया गया है। अलग के नाम पर अगली बात ये कि इस फिल्म में कई सारे सीन ऐसे हैं कि आपकी भावनाएं एकदम सुन्न हो जाती हैं, समझ में ही नहीं आता है कि हमारे अंदर क्या हो रहा है। फिल्म का वो सीन जब लड़की हॉल में ही खड़े खड़े अपने बाप के सामने पैंट में ही टॉयलेट कर लेती है, वो इतना द्रवित करने वाला सीन है कि पत्थर से पत्थर आदमी को भी रोना आ जाएगा। अद्भुत सीन है वो। जब आप फिल्म देखेंगे तो आपको इसी तरह की कई सारे सीन देखने को मिलेंगे। खैर, हम बढ़ते हैं अपने अगले पॉइंट पर। बात करें ये फिल्म क्यों बनाई गई, तो दुनिया के बहुत सारे लोगों ने ये रिसर्च किया कि काला जादू जैसा कुछ होता है। वहीं दुनिया के बहुत सारे लोगों ने ये भी रिसर्च किया कि काला जादू जैसा कुछ भी नहीं होता है। लेकिन अगर काला जादू जैसा कुछ होता है तो ये फिल्म काला जादू से होने वाले खतरनाक पहलुओं को दिखाने के लिए बनाई गई है। वर्तमान में अगर भारतीय सिनेमा में से बॉलीवुड को धकेल दिया जाए तो बचेंगे रीजनल सिनेमा। तो रीजनल सिनेमा बहुत अच्छे से अपना काम कर रहे हैं, भोजपुरी को हटा करके, ये एक अपवाद है। तो ये फिल्म भोजपुरी और बॉलीवुड को सीख देने के लिए बनाई गई है कि तुम सीख लो ज़रा सा कुछ कि कंटेंट क्या होता है, फिल्म कैसे बनाई जाती है और बिना स्टार के कैसे प्रेजेंट की जाती है। एक आदमी कितना अच्छा हो सकता है और उसी हांड मांस का बना दूसरा आदमी कितना नीच हो सकता है, ये दिखाने के लिए फिल्म बनाई गई। और अगली बात ये कि अपने निजी जीवन में, अपने परिवार में किसी अजनबी व्यक्ति को कितना स्पेस देना चाहिए, कितना नहीं, इस समझ को और अच्छे से डेवलप करने के लिए ये फिल्म बनाई गई है। ये फिल्म काला जादू को प्रमोट करने या ना प्रमोट करने के लिए नहीं बनाई गई है। इस फिल्म की जो सारी स्थितियां हैं वो सब कुछ मानवीय हैं। काला जादू तो सिर्फ एक रिमोट जैसा इस्तेमाल किया गया है कि काला जादू की वजह से ये सब कुछ हो रहा है, लेकिन जो कुछ हो रहा है वो इतना मानवीय है, इतना सामाजिक है, इतना व्यक्तिगत है, ये सब कुछ समझने के लिए, उसको और इन्हांस करने के लिए फिल्म बनाई गई है। आइए अब बढ़ते हैं अपने अगले पॉइंट पर। सवाल की बात करें तो सबसे पहले मेरा सवाल है आप लोगों से कि मैंने शुरुआत में ही बताया था कि काला जादू के बारे में मैं कुछ भी नहीं जानता। अगर आप जानते हैं, आपका कोई एक्सपीरियंस है, तो कमेंट में आकर ज़रूर शेयर कीजिए। बात करें फिल्म में सवाल की, तो फिल्म में बहुत सारे सवाल हैं, जैसे क्या हमें दूसरों की मदद करने से पहले 100 बार सोचना चाहिए? जैसा कि सार्वजनिक जगहों पर लिखा रहता है या रेलवे स्टेशन वगैरह पर अनाउंस होते रहते हैं कि अपने सामान की सुरक्षा स्वयं करें, किसी का दिया हुआ कुछ ना खाएं। क्या सचमुच दूसरे पर विश्वास नहीं करना चाहिए? अगला सवाल जो फिल्म करती है वो ये कि मान लो कि किसी ने आपको अपने परिवार में स्पेस दे दिया, तो क्या आपको उस स्पेस का मिसयूज करना चाहिए? क्या हमें अपनी घटिया अय्याशी के लिए दूसरे का घर तबाह कर देना चाहिए और ज़रा सा चिंता भी ना हो? ऐसे बहुत सारे सवाल ये फिल्म छोड़ती है। आइए अब बढ़ते हैं अपने अगले पॉइंट। सबसे पहले बात करते हैं बुराई की। तो हमारे देश की यानी भारत देश की आधे से ज़्यादा आबादी काला जादू, अंधविश्वास, टोना टोटका पे विश्वास रखती है। इसलिए ये फिल्म उनके इस विश्वास को मजबूत तो करेगी ही करेगी, साथ ही साथ ये भी कि दूसरों पर विश्वास नहीं करना चाहिए, किसी अजनबी का दिया हुआ कुछ नहीं खाना पीना चाहिए और बहुत सारी भ्रांतियां फैलेंगी। फिल्म को इस तरफ भी देखना चाहिए। हालांकि फिल्म के शुरुआत में ही डिस्क्लेमर में ये बात बता दी गई है कि फिल्म में घटित होने वाली सारी घटनाएं काल्पनिक हैं, इनका वास्तविकता से कोई लेना देना नहीं है, लेकिन दर्शकों के दिमाग में तो देखा हुआ ही रह जाता है ना। यही पॉइंट इस फिल्म का सबसे कमज़ोर पॉइंट है या कह लो सबसे बुरा पॉइंट है। बाकी एक पॉइंट और है जो थोड़ा सा इससे कमज़ोर है, वो ये कि फिल्म का अंत थोड़ा सा क्रिस्पी हो सकता था। बाकी सब कुछ अच्छा ही अच्छा है इस फिल्म में। जैसे प्रतीक परमार ने कैमरा बहुत अच्छा किया है, शिवम भट्ट ने एडिटिंग बहुत अच्छी की है, केदार और भार्गव ने मिलकर जो म्यूजिक बनाया है वो अद्भुत है। बात करें एक्टिंग की तो फिल्म में कोई बहुत बड़ी कास्ट नहीं है, मुख्य रूप से पांच ही लोग हैं जो पूरी फिल्म को एकदम से हवा में उठा देते हैं। पापा, मम्मी, बहन, भाई और ये आदमी जो कि <laughs> विलेन है एक तरीके से, और इन सब ने बहुत अच्छा काम किया है। आइए अब चलते हैं अपने आखिरी पॉइंट पर। काला जादू और अलौकिक गतिविधियों को समेटे ये एक मनोवैज्ञानिक थ्रिलर फिल्म है जो कि आप अपने पूरे परिवार के साथ देख सकते हैं। और देख क्या सकते हैं, अगर मेरी माने तो आपको पूरे परिवार के साथ बैठकर देखना भी चाहिए, क्योंकि इसमें बहुत सारी बातें ऐसी हैं जब आप देखेंगे तो आपको लगेगा कि सचमुच मुझे इसे परिवार के साथ में ही देखना चाहिए। बाकी अगर रिव्यू अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए, दोस्तों में शेयर कीजिए और कमेंट करके इन भाई साहब की तरह ये ज़रूर बताइए कि मैं अगली किस फिल्म का रिव्यू करूं। और अगर चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए ताकि इसी तरह की वीडियोज़ आपको मिलती रहे। धन्यवाद।